हेलो एवरिबड़ी एन वेलकम बैक तू माई चैनल और मुझे यह बात पता है कि महीनों से इस चैनल पर कोई वीडियो नहीं आया है और मैं महीनों तक नहीं गायब था तो मैं एक्जाम दे रहा था तो अभी एक्जाम खतम हो गया है तो मैं आप लोगों के सामने आ चुका ह और फिर से एक और नया वीडियो लेकर तो प्लीज थोड़ा सपोर्ट दिखाना यार मतलब मैं कंटीनू करना चाहता हूं लेकिं कभी कि सपोर्ट नहीं मिलता तो मुझे थोड़ा बुरा लगता तो मैं वीडियो बना रहा हूं और जो आजकर टॉपिक है मेरा वो है दे ब बताने वाला हूं जो मेरा पहला नोविल था जुसको मैंने पढ़ा था और उसी नोविल की विज़े से मैं एक आल टाइम रीडर में मुझे इंस्पाइर किया एक रीडर बनने के लिए उस किताब ने तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बुक का नाम है मैं one of the favorite Robin Sharma's book the monk who sold his Ferrari किताब है Robin Sharma का और जो है यह इस किताब ने मुझे काफी इंस्पाइर किया है काफी help किया है लाइफ में आगे बढ़ने के लिए और साती सारी उनो बुक्स पढ़ने के लिए भी मुझे इंस्पाइर किया है इस बुक का concept बहुत अच्छा है इस बु मतलब यह जो बुक है यह बुक एक जैम है सही में बताव मतलब इसकी जो concept है philosophy से वह आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे लब यह एक ऐसे व्यक्ति के ऊपर है जो की मतलब अपने success को ढूंबने के जो रस्ते पे अपनी जो पूरी character है personality उसको खो देता है तो वही ए इंडिया से वापस जब United States जाता है तो वह एक monk बन जाता है और उसके जितने भी positions होते है ना material position जैसे कि उसके पास घर होते है फरारी होती है यह सब होती है वह सब कुछ बेज देता है तो इसी वादे से इस book का नाम जो है the monk soldier is Ferrari है क्योंकि वह उस इंसान के बारे में है जो एक दोसको नेरेट करता है अची तरीके से तो जब वह नेरेट करता है अपने दोसको वह स्टोरी तो उसी narration में इस पूरे किताब को लिखा गया है इस पूरे किताब के philosophies concepts को लिखा गया है जो आपको इस किताब में हर एक time bound करके रखती है और यह किताब ज्यादा आप दे वीडियो इस चनल का पहला वीडियो होने वाला है ये और बहुत कुछ होने वाला है वीडियो में जो में मेरे चैनल करछा आने वालेए वक्त में आपको ίह बात धीरे धीरे ही क्रिका जलेगे आज секह वांञे सिकте आपको शूरे और पैसने एक और भीको जिर किजे plano किताब का तो मुझे दू कमेंड में डाउन टी के तो मैं इसका एक जो है समुरी आपको बता दूंगा तो आज के लिए बस इतना ही थैंक यू सो मच एंड बावाई